हेलो my lovely friends, तो आज की जो हमारी रेसिपी होने वाली है वो है स्वीट की। तो रक्षाबंधन आ रही है या नॉर्मल डेज में भी आप आराम से इस रेसिपी को बना सकते हैं और बिल्कुल डिफरेंट टेस्ट के साथ मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस आसान सी रेसिपी को।
हे माय लवली फ्रेंड्स, ये जो स्वीट है जितनी ये देखने में अट्रैक्टिव लग रही है, ट्रस्ट मी गाइस, ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और बिल्कुल अलग टेस्ट के साथ मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ रेसिपी। तो प्लीज़ लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा, बहुत अमेजिंग बन के तैयार होएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इस सिंपल सी रेसिपी को बनाने के लिए तो हमें दो इंग्रेडिएंट चाहिए। तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट है हमारा यहाँ पे पनीर। इस रेसिपी को हम पनीर से बनाने वाले हैं। ये पेड़ा है, पेड़े की रेसिपी मैंने ऑलरेडी आपके साथ दो तरीके की शेयर कर रखी है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उसे भी आराम से वॉच कर सकते हैं। यहाँ पे जो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये अलग टेस्ट के साथ शेयर कर रही हूँ, जिसका टेस्ट अमेजिंग रहता है। तो इस तरीके से आपको पनीर लेना है और इस तरीके से ग्रेट कर लेना है। तो अब हमने पनीर को ग्रेट कर लिया, पैन चढ़ाएंगे गैस पे और इस पनीर को उसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पे हमने सारा पनीर ऐड कर दिया है। अब इस पनीर को हमें पूरे पैन में अच्छे से फैला देना है। तो एक करछी या स्पैचुला आप कुछ भी ले लीजिए और उसकी मदद से इस तरीके से आधे मिनट तक इसे थोड़ा सा चला भी दीजिए और यहाँ पे पूरे पैन में फैला दीजिए। अब यहाँ पे हमने ऐड किया है एक चम्मच घी। क्वांटिटी मैं आपको ऊपर स्क्रीन पे शो कर दूंगी जिस कितनी क्वांटिटी किस चीज़ की लगेगी, तो आप आराम से उस क्वांटिटी के अनुसार इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो यहाँ पे जब पनीर थोड़ा सा मेल्ट हो गया तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है स्वाद अनुसार चीनी। इतने पनीर में कितना चीनी लगेगा ये भी मैं आपको स्क्रीन पे शो कर दूंगी, तो आप आराम से देख सकते हैं। यहाँ पे अब इसे भूनना है हमें, तो भूनते भूनते और जो ये वर्क करेंगे हम मीडियम फ्लेम पे करेंगे, मीडियम टू लो फ्लेम। तो इस तरीके से जब इसका गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो इस तरीके से भूनते भूनते आप देखेंगे कि बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। तो नाउ इसको हमने जब वो पूरा गोल्डन ब्राउन हो गया तो गैस फ्लेम को बंद कर देना है और पूरा ठंडा होने देना है। पूरा आप देख सकते हैं पूरा ठंडा होने के बाद ये इस तरीके का हो जाएगा, बिल्कुल दरदरा सा होगा, सूखा सूखा सा बिल्कुल हो जाएगा। तो अब यहाँ हम लेंगे मिक्सी जार और मिक्सी जार में इसको पनीर को हम ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको अब बिल्कुल हम हल्का दरदरा, बिल्कुल हल्का दरदरा पीस लेंगे इस तरीके की फॉर्म में, लाइक that. Yes, ऐसी फॉर्म में हमें इसको पीस लेना है, बिल्कुल बिल्कुल जैसे सूजी होती है ना, उस तरीके का होना चाहिए। नाउ उसी पैन में अब मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे खोया। तो दूसरा इंग्रेडिएंट है हमारा खोया। तो आप जब दुकान पे जाए तो पनीर और खोया दोनों साथ में ख़रीद लीजिए। ये जो मैं खोया ऐड कर रही हूँ ये होममेड खोया है, मैंने घर में बनाया है, बहुत इजी है बनाना। तो यहाँ पे मैंने होममेड खोया को इसमें ऐड कर दिया और यहाँ पे इसमें ऐड कर दिया आधा चम्मच के बराबर घी, ताकि जो है नीचे लगे नहीं। वैसे तो खोया है लगेगा नहीं, मैंने बस आधा चम्मच इसमें ऐड किया है कि मॉइस्चराइज जो है अच्छा बना रहे। तो यहाँ पे अब इसको भी हमें चलाते चलाते इसका कलर जो है चेंज हो जाए, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउनिश में आ जाए। नाउ सी कि चलाते चलाते इसका भी कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। तो अब यहाँ इस स्टेज पे हम ऐड कर देंगे जो पनीर और हमने चीनी का मिक्सचर बना के रखा था, तो उसको यहाँ पे ऐड कर देंगे। अब इस स्वीट को बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, यहाँ से हमें ज़्यादा इसे पकाना भूनना नहीं है, क्योंकि हमने दोनों को बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लिया है। अब हमें बस इतना पकाना है कि ये जो है ये दोनों अच्छे से मिल जाए और टेक्सचर इसका बहुत अच्छा आ जाए। तो अभी आप देखेंगे कि इसका टेक्सचर दोनों एक दूसरे के साथ मिल के कितना अच्छा टेक्सचर आ जाएगा। तो नाउ इसे हम अच्छे से मिला देंगे। तो इस स्पैचुला की मदद से इस तरीके से मिलाते मिलाते अच्छे से आपको मिलाना है। और यहाँ पे गैस का फ्लेम आपको बिल्कुल लो रखना है, गलती से भी आपको मीडियम या हाई नहीं रखना है, नहीं तो जल जाएगा और जो पेड़े का एग्जैक्टली कलर है वो ख़राब हो जाएगा और कड़वापन आ जाएगा। तो यहाँ पे अब हम इसमें ऐड करेंगे जाफ़र। तो आधा जाफ़र हमें यहाँ पे ऐड कर देना है। जो रियल टेस्ट होता है ना पेड़े में, वो होता है जाफ़र का। तो अगर आपके पास जाफ़र हो, जाफ़र ईज़िली किसी भी ग्रोसरी शॉप में मिल जाता है, तो आप जब पेड़ा बनाएं तो पेड़े में ऐड करें जाफ़र। जाफ़र जिसे जायफल बोला जाता है, जो मसालों में डाला जाता है। एंड ट्रस्ट मी गाइस, बहुत अच्छा अमेजिंग टेस्ट आएगा। तो आप इस बार इस तरीके से और इस रेसिपी को बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनाइएगा, सब इसके दीवाने हो जाएंगे। बाहर की मिठाई तो सब भूल जाएंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होती है। तो यहाँ पे अब हमने गैस फ्लेम मैंने यहाँ पे बंद कर दिया है। तो देख सकते हैं टेक्सचर बहुत अच्छा आ गया है, दोनों एक दूसरे के साथ कितने अच्छे से मिल चुके हैं। तो मैंने एक स्पैचुला लिया और इसको अच्छे से मिला दिया। तो यहाँ पे गैस फ्लेम बंद कर देना और बिल्कुल साइड में इस तरीके से रख लेते हैं। इसे बिल्कुल ठंडा होने देंगे, बिल्कुल ठंडा, इसमें कोई गर्माहट ना हो। तो इस तरीके से देख सकते हैं आप कि ऐसा हो जाएगा।
तो नाउ सी, ये पूरा ठंडा हो चुका है। तो इस तरीके का टेक्सचर है, बनके तैयार हो चुका है। अब हम पेड़े बनाना शुरू करते हैं। तो इस तरीके से मैंने थोड़ा सा घी लगा लिया है हाथ में। नाउ आप अब इसे कोई सी भी शेप दे सकते हैं, चाहे लड्डू बनाओ, चाहे लंबी शेप में, चाहे छोटी शेप में, चाहे जो पेड़े का शेप होता है आपको गोल गोल उस तरीके से बनाने हैं, योर विश। मैं यहाँ पे इस तरीके से लंबे लंबी शेप में पहले बना के रख रही हूँ और फिर लास्ट में इसमें एक डिज़ाइन दे दूँगी। तो मैं बहुत सिंपल तरीके से बनाती हूँ क्योंकि मेन है यहाँ पे टेस्ट, तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। शेप का क्या है, कुछ भी दे दीजिए मिठाई का। तो ना मैंने इस तरीके से बना लिए थे। अब मैंने फिंगर से इसमें थोड़ा सा इस तरीके से दबा दिया है क्योंकि देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। तो इस तरीके से मैंने सभी पेड़ों में इस तरीके से एक सिंपल सी शेप दे दी है। Looks wow beautiful and colour भी आप देख सकते हैं पेड़े का कितना सुंदर आया है। तो बनाइए इस रेसिपी को इस बार इस टेस्ट के साथ, जो कि सब इसके दीवाने हो जाएंगे। नाउ अब प्लेट में Tagar ले लेंगे। Tagar जिसे बूरा बोला जाता है। अगर आपके पास बूरा ना हो तो यहाँ पे आप चीनी ले लीजिएगा। चीनी को मिक्सी जार में बिल्कुल बारीक से पीस लीजिएगा और इस तरीके से एक एक पेड़ा पे अच्छे से कोटिंग लगा दीजिएगा। बहुत सिंपल है Tagar भी बनाना। मैंने आपके साथ Tagar की भी रेसिपी शेयर कर रखी है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप आराम से वहां से जाके बना सकते हैं। बहुत अमेजिंग लगता है Tagar में। तो यहाँ पे अब मैंने एक एक पेड़े पे अच्छे से कोटिंग कर दी है। Looks wow beautiful. और भी मैंने बहुत सारी रेसिपी आपके साथ स्वीट की शेयर कर रखी है। तो रक्षाबंधन है या नॉर्मल डेज में भी आप आराम से इन रेसिपीज़ को बनाइए। बहुत सिंपल तरीके से मैंने सारी जो स्वीट की रेसिपीज़ है वो आपके साथ शेयर कर रखी है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ पे आराम से उसे विजिट कर सकते हैं और घर में बनाइए, हेल्दी खाइए और बाहर की मिठाई से तो बचिए, बहुत ज़्यादा मिलावट रहती है।
नाउ अब मैं इसको आपको एक पेड़ा तोड़ के दिखाती हूँ कितना सुपर सॉफ्ट बनके ये तैयार हुआ है। मुंह में घुल जाने वाला बिल्कुल दानेदार पेड़े बनके तैयार हुआ है। तो बनाइए इस सिंपल सी रेसिपी को कम इंग्रेडिएंट के साथ और कम पैसों में, सस्ते में ये मिठाई घर में बनके तैयार हो जाएगी और इतनी अमेजिंग कि सब इसके दीवाने हो जाएंगे। तो इस रक्षाबंधन में या नॉर्मल डेज़ में भी आप इस रेसिपी को बनाइए और इन्जॉय कीजिए अपनी फैमिली के साथ, अपनी फैमिली को खुश रखिए और अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ इसे शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.